दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे संस्कार धानी या त्रिपुर तीर्थ के बारे में, जिसको कि हम आप सभी लोग जबलपुर के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग पहुंच चुके हैं जबलपुर संभाग के मुख्यालय जबलपुर ज़िले में। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस मैप में आप देखिए, ये भारत का मैप है। इसमें मध्य प्रदेश के अंदर आपको एक ब्लैक स्पॉट दिख रहा है, ये है जबलपुर की लोकेशन। तो इस मैप को देख के आपको ये समझ में आया कि जबलपुर की किसी भी राज्य से कोई सीमा नहीं है। अगले मैप की ओर चलते हैं। ये मध्य प्रदेश के जो बावन जिले हैं उनका मैप है। इस मैप में आप जबलपुर को देख रहे हैं, ये मैंने इसको हाईलाइट किया है, इसकी बाउंड्री लाल कलर से है। इसमें आप देखिए जबलपुर, नरसिंहपुर, मंडला, सिवनी, डिंडोरी, कटनी से अपनी सीमा साझा कर रहा है। ये जो मैप है ये मध्य प्रदेश के जो दस संभाग हैं उनका मैप है। और ये जो पीले रंग में आपको नीचे साइड दिख रहा है जबलपुर संभाग में कुल आठ जिले आते हैं और इस जबलपुर संभाग का जो मुख्यालय है वो भी जबलपुर में है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस ज़िले के बारे में। तो इस ज़िले का जो टोटल क्षेत्रफल है वो पाँच हज़ार एक सौ अंठानवे वर्ग किलोमीटर का एरिया है, मतलब कटनी ज़िले से बड़ा है ये। और यहाँ का जनसंख्या घनत्व चार सौ सत्तर लोग हैं प्रति स्क्वायर किलोमीटर में। और यहाँ की साक्षरता दर काफ़ी इम्प्रेसिव है, बयासी परसेंट यहाँ पे लोग साक्षर हैं। सेक्स रेशियो भी बढ़िया है, नौ सौ पच्चीस लड़कियाँ हैं एक हज़ार लड़कों में। जबलपुर जो ज़िला है वो मध्य प्रदेश के के सेंट्रल में एक तरह से स्थित है और इसको सेंट्रल इंडिया का एक वक्त काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान इसको प्राप्त था। इंदौर के बाद सबसे ज़्यादा आबादी आपको मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले में मिलेगी। जबलपुर महाकौशल क्षेत्र में स्थित इलाका है और ये जो ज़िला है ये नर्मदा और सोन जो नदी है उनके बीच में स्थित है। इसका जो उत्तरी और उत्तर पूर्व वाला जो हिस्सा है वो सोन नदी सींचती है और जो दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिम वाला हिस्सा है, साउथ और साउथ वेस्ट वाला, वो नर्मदा वाला इरिगेटेड एरिया है। ये अपनी संगमरमर की जो चट्टानें हैं जिनके बीच से नर्मदा नदी निकलती जॉर्ज बनाते हुए उसके लिए विश्व प्रसिद्ध है। और यहाँ पे आपको विश्व प्रसिद्ध धुआंधार मिलेगा, एक वाटरफॉल है, हम देखेंगे, इसकी तस्वीर भी देखेंगे और इसके बारे में भी जानेंगे। तो काफ़ी बेहतरीन लोकेशन पे ये स्थित है ये ज़िला और अपने आप में ब्लेस्ड है। प्रकृति ने इसको काफ़ी ज़्यादा सराहा है, प्रकृति ने काफ़ी ज़्यादा इसको ब्लेसिंग्स दी हैं। यहाँ पे आपको दो बड़ी नदियाँ दिख रही हैं, यहाँ पे आपको चट्टाने, मार्बल्स की चट्टाने, संगमरमर, सफ़ेद संगमरमर की चट्टाने हैं। और यहाँ पे ये संगमरमर की चट्टानों के बीच से गुजरती हुई नदी जो कि जॉर्ज बना रही है, इस तरह का लोकेशन दुनिया में आ, सबसे बढ़िया जो लोकेशन है वो जबलपुर को ही माना गया है। और यहाँ की जो मिट्टी है काफ़ी उपजाऊ है, ब्लैक कॉटन सॉइल है और यहाँ पे आप इस ब्लैक सॉइल से काफ़ी ज़्यादा फर्टिलिटी होती है इसकी। और जैसा कि मैंने बात किया कि जो इसका ऊपरी हिस्सा है वो सोन नदी सींचती है और बाद में सोन नदी जो है वो बिहार में पटना के पास जाके गंगा नदी में मिल जाती है।
और ये काफ़ी अच्छे लोकेशन में स्थित है ज़िला इसके, ये जो कि जिसे हम कहें कि पश्चिम मध्य रेलवे का मुख्यालय है यहाँ पे। और कटनी जंक्शन के बाद जो सबसे बड़ा जंक्शन है वो जबलपुर जंक्शन है। तहसील की बात कर ले, कुल सात तहसीलें हैं यहाँ पे, जो कि हैं जबलपुर, सिहोरा, पाटन, कुंदम, मझौली, पनागर और शाहपुरा। और इस तहसील वाले मैप में आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। इसके पश्चिम में दमोह है, उत्तर में कटनी है, ये थोड़ी सीमा उमरिया से भी लगा रहा है और इसके पूर्व में डिंडौरी जिला है और जो दक्षिणी पूर्वी वाला हिस्सा है ये मंडला जिला है, दक्षिण में सिवनी है और दक्षिण पश्चिम में नरसिंहपुर जिला है। इन जिलों से ये साझा अपनी सीमा करता है। सिर्फ एक पनागर तहसील ऐसी है जो किसी भी जिले से सीमा साझा नहीं करती, बाकी सारी तहसील किसी न किसी जिले से अपनी सीमा लगा रही हैं। कुल आठ विधानसभा क्षेत्र है यहाँ पे। जबलपुर जैसे कि मैंने बताया आबादी बहुत ज़्यादा है और इंदौर के बाद सबसे ज़्यादा आबादी आपको यहीं मिलेगी, इसलिए यहाँ पे जो शहरी क्षेत्र है वहीं पे ही चार विधानसभा क्षेत्र है। अब इन विधानसभा क्षेत्र का आप नाम देखिए, पाटन बरगी, जबलपुर पूर्व, जबलपुर उत्तर, जबलपुर कैंट, जबलपुर पश्चिम, पनागर और सिहोरा। तो ये जबलपुर जो शहरी एरिया है वहीं पे चार विधानसभा क्षेत्र है। और जो पिछली कमलनाथ की सरकार थी कांग्रेस की, उसमें जो तरुण भनोट साहब थे ये जबलपुर पश्चिम से विधायक थे, आज भी भी विधायक हैं और ये हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व वित्त मंत्री थे। आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि वर्तमान में जो इनकी शिवराज सिंह चौहान की सरकार है इसमें वित्त मंत्री कौन है। यहाँ के जो सांसद है वो राकेश सिंह है भारतीय जनता पार्टी से, और इसके पहले ये मध्य प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी थे। अभी वर्तमान में एक बड़ी अचीवमेंट इनको मिली है कि जो भारतीय जनता पार्टी है इन्होंने राकेश सिंह को अपना चीफ विप बनाया है और इसके पहले इस पद में ये 2016 में भी थे, तो दो बार ये चीफ विप बने हैं। चीफ विप मतलब एक तरह से ये एक ऐसा अधिकारी होता है या ऐसा व्यक्ति है पार्टी में जो कि जब भी पार्टी को अपने जैसे लोकसभा के लिए बनाए हैं इनको चीफ विप, तो लोकसभा में अगर भारतीय जनता पार्टी को कोई बिल पास कराना है या फिर अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ उनको शक्ति प्रदर्शन करना है या ऐसी कोई भी चीज़ जब भारतीय जनता पार्टी चाहती है उसके सारे सांसद उस दिन सदन में उपस्थित और उसके लिए ये जो चीफ विप होते हैं एक विप जारी करते हैं और इस विप को ना मानने वाले सांसद पे उनकी जो पार्टी की सदस्यता है उसको तक भी छीनने का अधिकार इनके पास रहता है। अब यहाँ के प्रशासन की बात कर ली जाए तो जैसा कि मैंने बताया कि संभागीय इलाका है, तो यहाँ पे कमिश्नर साहब बैठते हैं जो कि महेश चंद्र चौधरी, ये कमिश्नर है जबलपुर संभाग का, जिसमें आठ जिला आता है। आईएएस भरत यादव यहाँ के, और ये पुलिस का जो आईजी रेंज है वो भी उसका मुख्यालय यहाँ पे, और बीएस चौहान आईपीएस साहब आईजी हैं यहाँ के जबलपुर रेंज के, और आईपीएस जो हैं वो सिद्धार्थ बहुगुणा साहब हैं। इतिहास की बात करें, जबलपुर का इतिहास काफ़ी समृद्ध है। चलिए शुरू करते हैं इसका इतिहास। तो पहले इसके नाम की बात कर ले कि इसको जो जबलपुर नाम मिला है वो एक साधु थे जाबली नाम के, जो कि नर्मदा नदी के किनारे जिसे कहते हैं कि मेडिटेशन करते थे, योग लगाते, ध्यान करते थे, उनके नाम से ये जबलपुर नाम पड़ा है। दूसरी इसकी ये कहानी है कि जो एक अरबी भाषा में जबल शब्द आता है। जबल शब्द का अर्थ होता है कि जो ग्रेनाइट के बड़े बड़े पत्थरों वाला इलाका है, जहाँ पे काफ़ी ऊंचे चट्टान होते हैं, उसे जबल कहा जाता है और इस कारण इस इलाके का नाम जबलपुर पड़ा। ये अरबी भाषा में जबल शब्द से इसकी मैं अवधारणा उठा रहा हूँ। तीसरी एक कहानी है कि जो कलचुरी राजवंश था उसका एक अभिलेख यहाँ पे मिला है और उस अभिलेख में बताया गया कि जो Jauli Pattala वाला इलाका था वो इलाका आज का जबलपुर वाला क्षेत्र है और इसी से इसका नाम जबलपुर पड़ा है। साथ में यहाँ पर जो Jauli Pattala जो इंस्क्रिप्शन है इसमें जौली कौन है? जौली कलचुरी राजा की रानी थी और जो कलचुरी राजा था कर्ण, उनकी रानी थी जौली, और ये हूण राजवंश के की तरफ से आई थी। तो इसलिए एक नाम, एक अवधारणा है कि Jauli Pattala नाम का इलाका, इसलिए इसका नाम जबलपुर पड़ा। तो अंग्रेज लोग इसको जबलपुर, ये जो स्पेलिंग है जबलपुर के नाम से इसको प्रोनाउंस करते थे। बाद में हम देखेंगे कि ये जबलपुर से फिर इसका नाम जबलपुर पड़ेगा। जो जबलपुर आपकी नगर निगम है यहाँ पे, वो 2006 में इस शहर का नाम जबलपुर कर देती है। अच्छा, अब माइथोलॉजी में बात करें, पौराणिक कथाओं में बात करें, तो ये जो इलाका है यहाँ पे माना जाता है कि तीन असुर रहते थे और जिसे त्रिपुर, और इस ज़मीन को Tripurasura नाम से जाना जाता था और इन असुरों का जो वध किया था वो भगवान शिव ने किया था। इसलिए ये जो क्षेत्र है इसको त्रिपुर क्षेत्र तीर्थ भी कहा जाता है, त्रिपुर तीर्थ। और साथ में ये, ये जो वाला इलाका है, जो त्रिपुरी वाला इलाका है, ये जो चेदी राजवंश था उसकी राजधानी भी रहा है ये। और महाभारत के समय पे जो शिशुपाल नाम का राजा था जिसका वध कृष्ण ने किया था, तो शिशुपाल का ये क्षेत्र कहलाता था। और हमने अभी जो कटनी वाला जिला पढ़ा था उसमें हमने रूपनाथ के बारे में बात की थी। रूपनाथ जो मंदिर था जहाँ भगवान शिव का मंदिर था, वहाँ पे रूपनाथ में एक इंस्क्रिप्शन या आ, मिला है अभिलेख, जिसमें बताया गया था कि अशोक को बौद्ध धर्म अपनाए हुए ढाई साल हो गए, फिर भी ये इलाके में अभी तक समृद्धि या विकास नहीं हुआ है। तो कहीं कहीं किताबों में आपको जो रूपनाथ इंस्क्रिप्शन है अशोक का वो जबलपुर में बताया जाएगा, लेकिन जबलपुर में अब नहीं है, अब वर्तमान में वो कटनी में है। तो यही बात यहाँ पे लिखी हुई है जो मैंने बताई आपको। इससे मालूम चलता है ये इलाका जो पूरा जो मौर्य डायनेस्टी के अंतर्गत था। और ये बात तय ही है कि आप आप बात करो कि जो विदर्भ का से ऊपर का पूरा जो एरिया है वो पूरा मौर्य डायनेस्टी के अंतर्गत था। मौर्य एम्पायर तो अफगानिस्तान तक था। उसके बाद जब मौर्य वंश यहाँ पे वीक हुआ, जब कमज़ोर हुआ, तो ये जो एरिया था ये सातवाहन जो वंश था उसके अधीन आ गया। सातवाहन किंगडम कहते हैं। सातवाहन की जो राजधानी थी वो प्रतिष्ठान थी, जो कि आज अहमदनगर के पास है महाराष्ट्र में, वहाँ पे थी। और उसके बाद जब सातवाहन का जो रूल यहाँ से कमज़ोर हुआ तो फिर ये जो इलाका था ये गुप्ता एम्पायर, जो गुप्ता साम्राज्य था, उसके अधीन एक वैशाल स्टेट के रूप में आ गया। और यहाँ पे जो रूल करते थे वो करते थे बोधि और सेना लोग, लेकिन ये अपना जो मालिक थे वो गुप्ता राजा को ही मानते थे। तो ये जो क्षेत्र समय था ये 320 से लेकर 550 ईस्वी की तक की कहानी बता रहा हूँ। और उसके बाद जब गुप्ता एम्पायर का जो वीक हुआ तो ये जो पूरा इलाका है ये कलचुरी राजवंश के अधीन आ गया और जो बामराज देव राजा है उसने यहाँ पे रूल किया।
और करण बेल के बाद बामराज देव यहाँ पे राजा आए। और उसके बाद ये जो कलचुरी राजवंश था उसमें एक राजा का नाम आता है, उसका नाम युवराज युवराज देव देव फर्स्ट, ये इस इलाके में रोल करता था। और हम इसके बारे में इसलिए पढ़ रहे हैं कि ये जो युवराज देव प्रथम था, जिसने यहाँ पे तीस साल राज किया नौ सौ पंद्रह से नौ सौ पैंतालीस ईस्वी तक, उसने नोहला देवी से शादी की थी, जो कि चालुक्य राजवंश की जिसे कहें कि राजकुमारी थी। और ये जो कलचुरी राजा लोग थे, इनका एक मंत्री था गोलक सिंह कायस्थ। इसी ने चौंसठ योगिनी मंदिर का निर्माण कराया था भेड़ा घाट में, जो अभी स्थित है, हम पढ़ेंगे उसको अभी। साथ में इसी के जो मंत्री के कुछ डिसेंडेंट थे जिनका नाम था भोज सिंह, जो कि संग्राम राजा संग्राम जो गोंड राजा रहेंगे, हम उनके बारे में देखेंगे अभी, उनके राजवंश में दीवान रहे हैं। और एक ये जो समय काल था चौदह सौ इक्यानवे से पंद्रह सौ तिरालीस का था। तो संग्राम जो शाह हैं, इनकी ही पुत्र वधु रहेंगी Rani Durgavati गोंड गोंड शासिका। तो संग्राम शाह शाह का जो टाइम है गोंड राजा का, वो है चौदह सौ इक्यानवे से पंद्रह सौ तिरालीस। उसके बाद फिर जो Rani Durgavati उनका शासन आएगा, उसके बाद उनका जो बेटा है वो भी यहाँ पे शासन करेगा। उसके बाद जैसे मैं बता ही रहा हूँ अभी, Rani Durgavati का शासन पंद्रह सौ पचास से पंद्रह सौ चौंसठ के बीच में था और फिर ये इलाका उनके अधीन आ गया। और बाद में आज़ादी तक जो व्यवहार के जो आखिरी जागीरदार थे व्यवहार रघुवीर सिंह सिन्हा, उनके अधीन ये इलाका था। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो फिर ये जो इलाका है यहाँ से जागीरदारी एक तरह से ख़त्म हुई और फिर ये इलाका जो सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार वाला एरिया है उसके अधीन आ गया। अल्टीमेटली फिर ये मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ छप्पन में मिल गया। अब गोंडवाना रूल की बात कर ले, जैसे हमने संग्राम शाह की बात की, Rani Durgavati की बात की, इनके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इनके नाम से यहाँ पे यूनिवर्सिटी भी है। तो जो गोंडवाना जो राजा है या गोंड जो राजा हैं, उनमें से एक सबसे प्रतापी राजा थे राजा मदान शाह मड़ावी। ये मंडला के थे। इनका समय काल था ग्यारह सौ अड़तीस ईस्वी से ग्यारह सौ सत्तावन। दोस्तों ये मध्य प्रदेश का इतिहास ही है, तो ये सारी जो कहानी है एमपी के इतिहास से जुड़ी हुई है। आप ये समझ लो कि अभी ये जो पोर्शन है उसमें आप एमपी की हिस्ट्री पढ़ रहे हो। तो राजा मदान शाह जो कि गोंड राजा थे, मंडला के थे, इनका शासनकाल था ग्यारह सौ अड़तीस से ग्यारह सौ सत्तावन। इस शासनकाल में इन्होंने जबलपुर के पास एक जगह है मदन महल, अब तो स्टेशन भी है, वहाँ पे एक टावर बनवाया, एक तरह से छोटा किला बनवाया जो कि एक वॉच टावर के रूप में था कि मतलब हम यहाँ पे सेना अपनी डिप्लॉय कर देंगे और देख सकते हैं कि कोई भी दुश्मन हम पे अटैक तो नहीं कर रहा, ऊंचाई पे पहाड़ी पे एक किला बना हुआ है। और बाद में पंद्रह सौ ईस्वी में गोंड राजा जो संग्राम शाह की मैं बात कर रहा हूँ, और उनके बेटे रहेंगे राजे दलपत शाह मड़ावी और इन्हीं की पत्नी रहेंगी Rani Durgavati. इन लोगों ने यहाँ पे राज किया और यहाँ पे एक किले का निर्माण का इनका नाम था सिंगौरगढ़ फोर्ट संग्रामपुर में। Rani Durgavati की बात की जाए तो इन्होंने अकबर से लोहा लिया था और बाद में वीरगति को प्राप्त हुई थी। तो Rani Durgavati एक वारियर थी और हमारे मध्य प्रदेश की शान है रानी दुर्गा दुर्गावती। और ये जानती थी कि अगर अपने क्षेत्र को पूरा कंट्रोल करना है तो आपको बहुत सारे पॉन्ड्स यानी तालाब बनवाने पड़ेंगे जिससे लोगों, जो आपकी प्रजा है उसको पानी की दिक्कत ना आए। इसलिए जबलपुर में बहुत सारे जो तालाब आप देखते हैं जैसे रानी ताल, हाथी ताल, महड़ ताल, हनुमान ताल, ये सब Rani Durgavati ने अपने शासनकाल में बनवाए थे। इसके बाद पंद्रह सौ चौंसठ में जब वीर नारायण गोंड का जब शासन आता है, ये Rani Durgavati के बेटे हैं यानी संग्राम शाह के ये पोते हैं, इनका जब यहाँ पे रोल आता है तो जो मुग़ल एम्पायर का, जो मुग़ल डायनेस्टी दिल्ली में रूल कर राज कर रही थी, तो उस टाइम जो कड़ा मानिकपुर वाला एरिया है, जो कि आज मानिकपुर उत्तर प्रदेश में आता है, अगर सतना से आप इलाहाबाद की ओर चलेंगे तो मानिकपुर का स्टेशन आता है। तो कड़ा मानिकपुर एरिया में जो मुग़ल जो गवर्नर रूल कर रहा था उसका नाम था अब्दुल मजीद हरावी, या वाइसराय था, लेकिन मुग़ल बादशाह के अधीन था। उसने यहाँ पे अटैक किया और जबलपुर को जीत लिया, लेकिन उसने अपनी आर्मी यहाँ डिप्लॉय नहीं की और ये कहा कि आप जो भी रेवेन्यू है, टैक्स है, वो हमको कुछ हिस्सा देते जाइए और आप रूल करिए। उसके बाद तो भी यहाँ पे गोंड शासन का राज तो था ही, लेकिन अल्टीमेटली ऊपर किसका हाथ था, मुग़ल बादशाह का। और सोलह सौ अंठानवे में जो राजे हृदय शाह है, इनका रोल अच्छा लंबा चला है सोलह सौ बावन सत्रह सौ चार तक का। फिर इन्होंने अपना क्षेत्र जौलपुर से हटा के मंडला में शिफ्ट कर लिया, क्योंकि इनको पता था कि जौलपुर वाला क्षेत्र तो अब मुगल बादशाह के अधीन है और मंडला वाला जो क्षेत्र है काफ़ी जंगलों से घिरा हुआ है और वहाँ पे मुग़ल आर्मी को आने में और यहाँ पे कनकर करने में, युद्ध करने में मुश्किल होगी। इसलिए उन्होंने जो हृदय शाह है उन्होंने अपनी जो फोर्ट है या अपनी जो पूरी सीट है या बैठक है उसको मंडला शिफ्ट कर ली और कोशिश की कि इन्होंने आसपास पानी की अच्छी व्यवस्था रहे और इन्होंने जो नहर की व्यवस्था थी वो अच्छी करवाई यहाँ पे। और बाद में जो गोंडवाना जो पूरा रोल चल रहा था, इसको जो हैदराबाद का निज़ाम है इसने यहाँ पे अटैक किया और इसको जीत लिया। और बाद में जो मराठा हैं, बाजीराव बालाजी बाजीराव के नेतृत्व में मराठाओं मराठा निजाम को हरा देंगे हैदराबाद के, और फिर ये जो इलाका है जौलपुर वाला ये मराठाओं के पास आ जाएगा। तो अब बात करते हैं मराठा रूल की। तो हम देखते आ रहे हैं कि मुग़ल बादशाह, वो सॉरी मौर्य डायनेस्टी के पास ये इलाका था, उसके बाद से ये इलाका जो है ये सातवाहनों के पास गया, फिर गुप्त साम्राज्य के पास गया। उसके बाद आ, हमने देखा कि यहाँ पे जो गोंड शासक है उन्होंने शासन किया, उसके बाद ये मुग़ल बादशाह के पास ये इलाका गया, फिर मुग़लों के पास से जौलपुर वाला इलाका जो है निजाम के पास गया, हैदराबाद के, अब निजाम से इलाका मराठाओं के पास चला गया। तो काफ़ी डायनामिक और विस्तृत इतिहास है जौलपुर का। उसके बाद जब मराठा रोल की आप बात करते हैं तो मराठा का जो शासक था जो सागर वाला इलाके में था, उसने ये जो इलाका है पूरा यहाँ पे कनकर किया। और उसके बाद जो मेन आपके जिसे हम कहेंगे पेशवा थे, जो कि जिनकी जो सीट थी पुणे में थी, उन्होंने जो नागपुर के भोसले लोग हैं उनको ये जो इलाका है ये जो कि नर्मदा वैली वाला था और जो सागर वाला क्षेत्र था, ये इन ये जो सागर वाला जो क्या कहते हैं उसे मराठा था उसको दे दिया। तो यहाँ पे जो नर, नर्मदा लिखा हुआ है, नर्मदा वैली, नर्मदा वैली का ही नाम है, नर्मदा घाटी का ही अंग्रेजी इस तरह नाम लिखते थे। तो ये देखते हैं यहाँ पे यहाँ लिखा ही होगा ये जो मैंने कहानी आपको बताई। और ये सारा जो खेल है मराठाओं के अधीन अठारह सौ अठारह तक रहा और अठारह सौ अठारह में फिर अंग्रेजों ने संधि कर लेते और ये जो इलाका है अंग्रेजों के अधीन आ जाता है डायरेक्ट में। तो जो सीताबल्दी का युद्ध हुआ था इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठाओं का जो सागर वाला जो मराठा था उसको हरा दिया, बाद में इलाका अपने अधीन ले लिया। तो ये एक तस्वीर आप देख रहे हैं, गांधी जी यहाँ पे आए थे, काफ़ी समय तक यहाँ पे रहे। तो ये जो तस्वीर है इसमें आपको बगल में जो व्यक्ति दिख रहे हैं गांधी जी के, ये हैं व्यवहार राजेंद्र सिन्हा। और राजेंद्र सिन्हा जो हैं ये गांधी जी को व्यवहार पैलेस में जो सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे उसमें मदद कर रहे थे। तो जो ब्रिटिश राज के अधीन ये जो इलाका थे जबलगढ़ के नाम से कहलाता था, बाद में उसको जबलपुर कर दिया। और जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो ऑफिसर था जिसकी बैठक जो थी वो जबलपुर में थी, उसको बोला कि आप सागर वाला जो पूरा क्षेत्र है और नर्मदा टेरिटरीज वाला जो पूरा क्षेत्र, नर्मदा टेरिटरीज मतलब जो जबलपुर वाला हिस्सा है, मंडला वाला हिस्सा है और नरसिंहपुर वाला हिस्सा है, जहाँ नर्मदा नदी बह रही है मेन एरिया, उसे नर्मदा टेरिटरीज कहा गया था। इस हिस्से को आप कंट्रोल करिए। और ये जो पूरा क्षेत्र है ये ईस्ट इंडिया कंपनी की जो नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस थी जिसका मुख्यालय आगरा में था, और ये अठारह सौ अंठावन के एक्ट बाद के बाद ये नॉर्थ जो चार्टर एक्ट आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट या इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ अठारह सौ अंठावन जो कहेंगे, उसके बाद ये जो प्रोविंसेस थी उत्तर पश्चिम प्रोविंसेस का मुख्यालय आगरा में था, ये बनी थी और इसके अधीन ही ये पूरा जबलपुर एरिया कंट्रोल किया जा रहा था। तो जबलपुर जो एरिया था, जब यहाँ पे अंग्रेज आए तो उन्होंने देखा कि ये जो इलाका है काफ़ी जंगलों से भरा घिरा हुआ है और यहाँ पे जो ठग लोग हैं या फिर यहाँ पे ठगी प्रथा बहुत होती है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि आपको बेवकूफ़ बना के कोई चीज़ ठग ली है, यहाँ पे ऐसा है कि आपका माल जा रहा है और जो डकैत है, जो ठग है, वो आपके माल को हड़प ले रहे हैं या लूट ले रहे हैं, आपको मार दे रहे हैं। तो यहाँ के जो ठग्स थे, यहाँ से जो भी माल गुजरता था, जो भी ट्रांसपोर्टेशन होता था, उसको लूट लेते थे, मर्डर्स कर देते थे। तो अंग्रेजों ने के कई काफिले में इन्होंने हमले किए यहाँ के ठगों ने, और फिर अंग्रेजों ने एक व्यक्ति को लाया यहाँ पे जिसका नाम था विलियम हेनरी स्लीमैन। इस व्यक्ति ने यहाँ पे जो ठगी प्रथा है उसको ख़त्म किया, यहाँ पे रोक लगाई, बहुत सारे ठगों को पकड़ा। और इन्हीं के नाम से जो कटनी और जबलपुर के बीच में एक स्टेशन आपको मिलेगा स्लीमनाबाद, स्लीमनाबाद इन्हीं विलियम हेनरी स्लीमन के नाम से पड़ा हुआ है। तो ये चीफ कमिश्नर अपॉइंट किए गए थे जबलपुर के, और इसके पहले ये लखनऊ में जो ब्रिटिश रेजिडेंट के रूप में काम कर रहे थे। और ये ब्रिटिश रेजिडेंट का जो पद आया है, ये जो सब्सिडरी अलायंस साइन की गई थी सहायक संधि, उसके अधीन ये तय था कि भाई जो भी राज्य या जो भी इलाका अंग्रेजों से सहायक संधि साइन करेगा तो उसे अपने दरबार में एक अंग्रेजी अधिकारी को बैठाना पड़ेगा जिसका नाम रहेगा रेसिडेंट बहादुर या ब्रिटिश रेसिडेंट। तो पहले ये साहब लखनऊ के जो नवाब थे उनके दरबार में ब्रिटिश रेसिडेंट थे, बाद में इनको चीफ कमिश्नर बना के जबलपुर अपॉइंट किया गया और इन्होंने फिर यहाँ पे जो ठगी प्रथा है उस पर एक तरह से रोक लगाई। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात कर ले तो इस क्रांति में जो गोंडवाना राजा थे, राजा शंकर शाह मड़ावी, जो कि अल्टीमेटली अंग्रेज़ों के अधीन ही थे, तो इन लोगों ने एक तरह से रिवोल्ट किया, इन्होंने विद्रोह किया कि और इस क्रांति में इन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ काम किया। तो शंकर शाह मड़ावी और कुंवर रघुनाथ शाह मड़ावी को अंग्रेज़ों ने पकड़ लिया और बाद में इनको मार दिया और इनके इनको तोप के सामने, तोप में बांध के, तोप के गोले से उड़ा दिया था इनको। तो ये सारी जो कहानी अठारह सितंबर अठारह सत्तावन की है, जब तो हमारे महान स्वतंत्रता सेनानी और गोंड राजा को अंग्रेजों द्वारा एग्जीक्यूटिव मार दिया जाता है। अठारह सौ इकसठ में जो सागर और यहाँ पे सागर को सौगर लिखा है, अंग्रेज इसको सौगोर लिखते थे, तो सौगोर और नर्मदा टेरिटरीज जो थी इसको सेंट्रल प्रोविंसेस में मिला दिया गया और 1903 में सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार वाला जो हिस्सा है उसमें मिल गया ये। बाद में हम देखेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद होगा तो सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार वाला हिस्सा जो है इसको और जो आपका रीवा वाला हिस्सा विंध्य प्रदेश है और भोपाल है, इन सबको मिला के उन्नीस सौ पचास में मध्य प्रदेश का गठन किया जाएगा। तो उन्नीस सौ की शुरुआत में जो जौनपुर वाला क्षेत्र है उसको सदर्न जो आर्मी थी ईस्ट इंडिया कंपनी को उसका फिफ्थ डिवीज़न का मुख्यालय बनाया गया और 1904 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही यहाँ पे गन कैरेज फैक्ट्री की स्थापना कराई थी। और आज यहाँ इस गन कैरेज फैक्ट्री में जो हमारी डिफेंस है, जो हमारी रक्षा उद्योग वो है, मंत्रालय है, या जो हमारी आर्मी है, उसके लिए बंदूकें बनती हैं, असला गोला बारूद बनता है। अब जबलपुर का जब भी नाम आता है तो आपको झंडा सत्याग्रह का उल्लेख होता है। उन्नीस सौ तेईस में ये हुआ था। तो जब हमारे देश में गांधी जी आ गए थे और उनका वर्चस्व अच्छा था और वो देश में एक अलग जगह रहे थे कि हमें आज़ाद होना है, तो उस टाइम हर इलाके में जो झंडा था, जो भारत का झंडा था, उसको लगाने की, उसको फहराने की, उसको लेके चलने की एक उमंग सी थी। और इसी उमंग को और इसी अपने आत्मविश्वास को लेकर यहाँ पर उन्नीस सौ तेईस में कुछ लोग अड़ गए कि हम जो ये नगर निगम है यहाँ का, जो मेन बिल्डिंग है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की, इसके ऊपर जो ब्रिटिश का झंडा लगा, East India company sorry British हुकूमत का जो झंडा लगा है उसको हटा देंगे और अपना झंडा लगाएंगे भारत का। तो इस घटना को झंडा सत्याग्रह कहते हैं। और ये इस खंड ये जो घटना थी इसमें जो हिंदी साहित्य में एक कवित्री हैं काफ़ी फेमस, सुभद्रा कुमारी चौहान, नाथूराम मोदी और कुछ स्वयंसेवकों ने मिलकर झंडा का जुलूस निकाला झंडे के साथ, और फिर इस पुलिस ने इस जुलूस को रोक दिया और फिर जो पंडित सुंदरलाल शर्मा है उनको छः महीने का कारावास भी हुआ। और बाद में ये जो झंडा सत्याग्रह है ये जौलपुर से इसका केंद्र शिफ्ट होकर नागपुर हो गया और नागपुर में जो सुभद्रा कुमारी चौहान है और उनके जो पति थे, पति लक्ष्मण सिंह, इन जिन लोग नागपुर गए और नागपुर में इन्होंने झंडा सत्याग्रह शुरू किया। तो फिर अल्टीमेटली जो झंडा सत्याग्रह यहाँ पे शुरू हुआ था इसको माखनलाल चतुर्वेदी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, बाबू राजेंद्र प्रसाद आदि लोगों का सहयोग मिला। फिर ब्रिटिश अधिकारियों ने 18 अगस्त उन्नीस सौ तेईस को हमको अनुमति दे दी कि आप सिर झुका के झंडे को थोड़ा नीचे करके आप रैली जुलूस निकाल सकते हैं। और यही यहाँ के जबलपुर के लोग मांग रहे थे कि हमारा झंडा फहराने का हमें अधिकार है, हम रैली निकालना चाहेंगे। फिर ये झंडा सत्याग्रह समाप्त हो जाता है। और बाद में यहाँ पे ये जबलपुर में काफ़ी समय तक लाला लाजपत राय भी आके रहे और उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम की जो अपनी अलग है जोत है उसको जगाई यहाँ पे। अब महात्मा गांधी 1933 में यहाँ पे आते हैं, व्यवहार पैलेस में रुकते हैं और काफ़ी लंबा उनका स्टे रहता है। और उस टाइम इनके साथ जो रहते हैं व्यवहार के व्यवहार राजेंद्र सिम्हा रहते हैं। और महात्मा गांधी से प्रेरित होकर यहाँ पे स्वदेशी स्वराज और सत्याग्रह आदि मूवमेंट होते हैं। और उनसे प्रेरित होकर रविशंकर शुक्ल जो कि मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री रहे हैं, सेठ गोविंदा, सुभद्रा कुमारी चौहान, माखनलाल चतुर्वेदी, द्वारका प्रसाद मिश्र, ये सब बड़े क्रांतिकारी लोग उभरते हैं महात्मा गांधी के सानिध्य में जबलपुर वाले क्षेत्र में। और उन्नीस सौ उनचालीस में यहाँ ऐतिहासिक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक अधिवेशन होता है जिसमें जो सुभाष चंद्र बोस होते हैं, ये महात्मा गांधी की एक तरह से नाराज़गी या उनकी मर्जी के खिलाफ यहाँ पे वो नहीं चाहते थे, फिर भी सुभाष सुभाष चंद्र बोस इस इंडियन नेशनल कांग्रेस जो त्रिपुरी अधिवेशन था उसके अध्यक्ष बनते हैं। और ये जो हुआ था इसमें एक तरह से जो महात्मा गांधी सुभाष चंद्र बोस की जो तलखियाँ थी ये जग जाहिर हो गई थी। अब इंडिपेंडेंस के बाद, जैसे मैंने बोला आज़ादी के बाद जब महात्मा गांधी की 31 जनवरी 1948 को हत्या कर दी नाथूराम गोडसे ने, तो उनकी जो अस्थियाँ हैं उसका कुछ हिस्सा यहाँ पे नर्मदा नदी में जो Tilwara Ghat है भेड़ा घाट के पास, वहाँ पे प्रवाहित किया गया। और बाद में ये जो अस्थियाँ प्रवाहित की वो हमारे मध्य प्रदेश के जो पहले मुख्यमंत्री हुए हैं रविशंकर शुक्ल, उन्होंने प्रवाहित की थी। उनके साथ व्यवहार राजेंद्र सिम्हा और सेठ गोविंद दास भी थे। 1950 में जैसे मैंने बताया कि सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार को भोपाल और विंध्य प्रदेश को मिला के मध्य प्रदेश बना दिया गया। उन्नीस सौ छप्पन में फिर मध्य प्रदेश का पूरा गठन हो गया। और पहले ये बात कि जबलपुर को ही हम बनाएंगे क्या मध्य प्रदेश की राजधानी, लेकिन जो भोपाल रियासत के जो हमीदुल्ला साहब थे, हबीबुल्ला साहब, उन, उन वो अड़ गए कि नहीं भाई अब भोपाल रियासत रही है और काफ़ी समृद्ध रियासत रही, इसलिए भोपाल राजधानी बनेगा। इसलिए सिर्फ इस कारण की वजह से जबलपुर राजधानी नहीं बन पाया और भोपाल राजधानी बना। अब इसकी ज्योग्राफी की बात कर लेते हैं तो ये जो इंडियाज़ का सेंट्रल पॉइंट मैंने बताया ही है, और ये लगभग 411 मीटर की ऊंचाई है समुद्र तल से इसकी, और चारों ओर मंदिरों घाटों से ये पटा पड़ा है। ऊपर सोन नदी बहती है, नीचे नर्मदा नदी वाला इलाका है और काफ़ी समृद्ध इलाका है ये। यहाँ की जो फसलों की बात हम कर ले तो यहाँ पे आपको गेहूँ, चावल, पल्सेस, ऑयल सीड, मेज सारी फसल होती है, क्योंकि यहाँ की ज़मीन काफ़ी उपजाऊ है। Bargi Dam जो यहाँ पे नर्मदा नदी बना हुआ है, ये यहाँ की सिंचाई इरिगेशन के लिए काफ़ी मदद करता है। साथ में यहाँ आपके आपको लाइमस्टोन, बॉक्साइट, लोहा, मैंगनीज आदि के डिपॉजिट मिलेंगे। यहाँ पे आपको कुछ वाणिज्यिक जो क्रॉप्स हैं उनकी खेती भी होती है, जैसे ऑयल सीड, कॉटन, गन्ना, शुगर केन, मेडिसिनल क्रॉप्स की भी खेती होती है।
और बीसवीं सदी की शुरुआत में दो भाई थे, मोहनलाल और हरगोविंद दास। इन्होंने ये पता किया या ये मालूम किया या एक तरह से इन्होंने खोज की कि जो तेंदू पत्ता की तेंदू पत्ता है या तेंदू के जो पत्ते हैं ये बीड़ी के लिए काफ़ी अच्छे हो सकते हैं बीड़ी बनाने के लिए, इसलिए बीड़ी इंडस्ट्री का यहाँ पे बहुत बोलबाला रहा। अब नदियों की जैसे मैंने बात की, यहाँ पे नर्मदा नदी नीचे वाला जो हिस्सा है वो सींचती है, ऊपर वाला हिस्सा सोन नदी सींचती है। नर्मदा नदी की हमने अगर बात करें तो ये जो अनूपपुर जिला है उसका जो अमरकंटक क्षेत्र है वहाँ से निकलती है और तेरह सौ बारह किलोमीटर का सफ़र तय करके अरब सागर में जो भारत के पश्चिम में है वहाँ पे गिर जाती है। और एक हज़ार सत्तर किलोमीटर का जो ये क्षेत्र है वो मध्य प्रदेश में वो पूरा करती है, चलती है। और सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वतों के बीच से ये नदी निकलती है, इसलिए इसको हम रिवर रिफ्ट वैली या भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी कहते हैं। और ये पूरे जौलपुर को काफ़ी सींचती है और यहाँ की जो मिट्टी को काफ़ी उपजाऊ बनाती है, ब्लैक सॉइल है और इतना अच्छा इसको पानी मिलना है नर्मदा का, इसलिए काफ़ी यहाँ की ज़मीन उपजाऊ रहती है। अब यहाँ के हाई कोर्ट की बात कर लें, जैसा कि मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है वो जबलपुर में ही है और उन्नीस सौ छत्तीस में में जब नागपुर हाई कोर्ट बना था तो ये पूरा इलाका नागपुर हाई कोर्ट के अधीन था। जब उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का गठन हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तो यहाँ पे जबलपुर हाई कोर्ट बना और जबलपुर हाई कोर्ट के जो मेन प्रिंसिपल बेंच है वो जबलपुर में ही है और दो इसकी जिसे सर्किट बेंच कहते हैं वो एक इंदौर में और ग्वालियर में है। और वर्त सबसे पहले जो हमारे मुख्य न्यायाधीश रहे हैं जबलपुर के या मध्य प्रदेश के कहें तो वो रहे हैं मोहम्मद हिदायतुल्ला और अभी वर्तमान में जो है वो हैं अजय कुमार मित्तल, दो हज़ार उन्नीस से हैं ये। इकोनॉमी की यहाँ बात कर ले, अर्थव्यवस्था यहाँ की बड़ी समृद्ध है। यहाँ पे आपको garment factories, IT companies, education, electrical goods की company, lime stone, building, glassware, furniture, सब कुछ एक एक बड़े शहर में जो जो हो सकता है वो यहाँ पे मिलता है। और ये सिटी बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरिंग हब है सलवार सूट को लेकर गारमेंट्स में। और यहाँ पे आप बरगी जो पहाड़ी है वहाँ पे टेक्नो पार्क भी सरकार ने स्थापित किया है। और ये जो टेक्नो पार्क है ये साठ एकड़ में फैला हुआ है और इसको Madhya Pradesh state electronics department development corporation ने स्थापित किया था। और अगर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की बात करें, डिफेंस की बात करें तो यहाँ पे व्हीकल फैक्ट्री है जबलपुर में। और यहाँ पे जो हमारी आर्मी है उसके लिए जो ट्रक हैं और जो जीप हैं वो बनती हैं यहाँ पे। गन कैरेज फैक्ट्री है, उन्नीस सौ चार में इसका गठन किया गया था। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है खमरिया में, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, ये सारी जो चीज़ मैं बता रहा हूँ ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जो कोलकाता में उसके अधीन काम करती हैं और लगभग एक लाख लोगों को डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट देते हैं ये लोग। और यहाँ पे आपको bullets, bullet proof jacket, missile, rocket, bomb, mines, mortars, grenades, trucks, ये सब चीज़ यहाँ जौलपुर में बनती। मतलब एक तरह से कहें तो भारतीय सेना का जो असला बारूद है उनकी रीढ़ यहाँ पे है जौलपुर में। और इसके अलावा भी इंडियन आर्म्ड फोर्स और सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस और जो हमारी स्टेट आर्म पुलिस फोर्सेस हैं इनसे जुड़ी हुई जो भी असला गोला बारूद है वो यहाँ से बनता है।
अब बात कर लें यहाँ के सिविक एडमिनिस्ट्रेशन की, तो जैसे मैंने बताया कि ये एक संभागी संभाग है, तो यहाँ पे आपको डिविजनल जो कार्यालय वो तो मिलेगा, साथ में यहाँ पे नगर निगम भी है। और जो राकेश सिंह है जो यहाँ के सांसद है वो भारतीय जनता पार्टी में काफ़ी अच्छे अहमियत रखते हैं। और मैंने बताया कि 2020 में फिर से भारतीय जनता पार्टी के मुख्य विप चुने गए हैं। और जबलपुर जो कैंटोनमेंट एरिया है, आर्मी एरिया जो है ये ये देश के सबसे पुराने कैंटोनमेंट एरिया में से एक है। और इसी वजह से यहाँ पे आपको आ, कई सारे विधानसभा सीट दिख रही हैं और कई सारे जोन्स में बटा हुआ है ये। जबलपुर हेडक्वार्टर की हम बात कर लें जबलपुर संभाग की, तो कुल आठ जिले इसमें आते हैं और इनका सबका मुख्यालय जो है वो जबलपुर है। सिवनी, मंडला, छिंदवाड़ा, नरसिंहपुर, कटनी, डिंडोरी, बालाघाट, ये सारे जिले जबलपुर संभाग में आते हैं। और हमने इनकी तहसीलों के बारे में बात कर ही ली है। अब बात कर लेते हैं यहाँ के कल्चर की। तो जैसे मैंने बोला ये संस्कार धानी कहा जाता है, त्रिपुर तीर्थ कहा जाता है, ऐसा क्यों? तो विनायक नरहरि भावे साहब ने इस जगह को संस्कार धानी नाम दिया था, वेरी इंपॉर्टेंट। साथ में यहाँ पे कई सारे आपको गुणी लोग मिलेंगे, जैसे माखनलाल चतुर्वेदी साहब, हरिशंकर परसाई साहब, व्यौहार राजेंद्र सिन्हा साहब, सुभद्रा कुमारी चौहान, कवि इंद्र बहादुर खरे, सेठ गोविंद दास, प्रेमनाथ, कृष्ण राज कपूर, किरण खेर, बहुत सारे लोग यहाँ से हुए हैं। स्वतंत्रता सेनानी हुए हैं, फिल्मी हस्तियाँ हुई हैं, बॉलीवुड के लोग हुए हैं, आदेश श्रीवास्तव गायक हुए हैं, जया बच्चन, अमिताभ बच्चन की वाइफ यहाँ से रही हैं, अर्जुन रामपाल बॉलीवुड एक्टर हैं यहाँ से। और यहाँ का जो कल्चर है समृद्ध है, जो हिस्ट्री हमने बात करी ली कि कलचुरी वंश से लेकर चेदी वंश लेकर फिर अब यहाँ पे मुगल वंश, उसके पहले यहाँ पे मौर्य डायनेस्टी का रूल रहा है यहाँ पे। और हर जन्म धर्म जाति के लोग यहाँ पे मिलेंगे, मारवाड़ी, बंगाली, मलयाली, मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चियन, जैन, सब यहाँ पे आपको मिलेंगे। और एजुकेशन की बात कर ले, काफ़ी बढ़िया एजुकेशन है यहाँ के जबलपुर की। यहाँ पे आपको उन्नीस सौ चौंसठ में जवाहरलाल नेहरू एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, कृषि यूनिवर्सिटी यहाँ पे खुली। और 2011 में यहाँ पे Madhya Pradesh medical science university खुली। 2009 में Nanaji Deshmukh veterinary science university यहाँ खुली। और 1956 में यहाँ पे Rani Durgavati यूनिवर्सिटी खुली थी, जिसको जबलपुर यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। और 2018 में यहाँ पे धर्मशास्त्र नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी खुली। और इसके अलावा यहाँ पे हितकारिणी सभा जो थी उसने अठारह सौ अड़सठ में यहाँ पे आ, इसकी स्थापना की गई थी। और रॉबर्टसन कॉलेज की स्थापना की गई थी यहाँ पे 1836 में, जो कि बाद में जबलपुर 1873 में लाया गया। 1836 में सागर में रॉबर्टसन कॉलेज की शुरुआत की गई थी। और जबलपुर साइंस कॉलेज है यहाँ पे, और और Mahakoshal arts and commerce college, ये दोनों जो कॉलेज हैं पहले रॉबर्टसन कॉलेज कहलाते थे, बाद में इनको ये इनको दो हिस्से में किया गया। और यहाँ पे IIITDM Jabalpur है, 2005 में यहाँ पे खुला है। और यहाँ पे आप जैसे देखें कि यहाँ पे रविशंकर शुक्ल मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री, रजनीश ओशो जो हैं, महर्षि महेश योगी, गजानन्द माधव मुक्तिबोध, ये सब जबलपुर से जुड़े हुए लोग थे। अब यहाँ के टूरिस्ट अट्रैक्शन की बात कर ले तो यहाँ पे पर्यटन स्थल तो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे सबसे पहली बात हम धुआंधार की कर लेते हैं। तो धुआंधार जैसे इसके नाम में ही है धुआं और धार, धुआं मतलब स्मोक और धार मतलब बहाव। तो जब ये 30 फीट ऊंचाई से जब नर्मदा जी गिरती हैं नीचे झरना बनाते हुए, तो एक तरह का धुआं उठता है और हमें ऐसा लगता है कि पूरा फॉग है, धुआं है और बहुत तेज़ गर्जना भी होती है, यहाँ पे पानी आवाज़ करता है। तो ये जो इलाका आपको भेड़ा घाट में मिलेगा और भेड़ इसी के पास ये जो इलाका है पूरा, यहाँ पे जो नर्मदा है वो मार्बल्स यानी संगमरमर के बीच से निकलती हैं। पूरी चट्टान है यहाँ पे मार्बल्स की। यहाँ पे पीले संगमरमर, गुलाबी संगमरमर, सफ़ेद संगमरमर देखेंगे आपको। और शरद पूर्णिमा के पूर्णिमा के दिन ये काफ़ी ज़्यादा मनमोहक दृश्य रहता है यहाँ पे। ये आप तस्वीर देखिए, ये भेड़ा घाट की तस्वीर है। अब मार्बल रॉक्स की जैसे हम बात कर ले कि मार्बल रॉक्स यानी संगमरमर की चट्टानों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है ये। और ये जो हिस्सा है ये भी आपको भेड़ा घाट में ही दिखेगा। और आप कोशिश करिए, 8 किलोमीटर का पूरा क्षेत्र है जहाँ पे जो नदी है नर्मदा नदी, वो दोनों तरफ संगमरमर की चट्टानों से बीच से बह रही है। और कोशिश करिए कभी जबलपुर जाइए तो आप यहाँ पे ज़रूर नौकायन करिए, बोटिंग करिए। यहाँ पे दो एक, एक इलाका इसे बंदर कूदने कहते हैं या मंकी जंपिंग पैलेस कहते हैं। पहले जो नर्मदा का जो कटाव था थोड़ा छोटा था, इसलिए जो बंदर थे एक चट्टान से दूसरी चट्टान मतलब पूरी नर्मदा को कूद जाते थे, इसलिए इसे बंदर कूदनी कहा गया। और यहाँ के जो सफ़ेद चट्टानें हैं ये मैग्नीशियम और स्टो जो सोप स्टोन है उससे मिलकर बनी है, मतलब इनकी जो हार्डनेस है वो लगभग सोप स्टोन के बराबर ही है। और जब ये आप तस्वीर देखिए, दोनों तरफ संगमरमर की चट्टानें, बीच नर्मदा नदी बह रही है, तो काफ़ी बेहतरीन जगह है, भेड़ा घाट के पास है ये। अब बात करते हैं चौसठ योगिनी मंदिर की, ये भी भेड़ा घाट के पास ही है। और इसको कलचुरी राजवंश ने जो मैंने बताया था कि जो उनका एक दीवान थे उन्होंने बनाया था, कायस्थ साहब ने। और यहाँ पे दुर्गा माता का मंदिर है और चारों तरफ चौंसठ योगिनी है। ये आप तस्वीर में आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। शायद मैंने इसकी तस्वीर लगाना भूल गया, सॉरी उसके लिए। तो ये जो मंदिर है ये अभी थोड़ी जीर्ण शीर्ण अवस्था में, लेकिन फिर भी ये मंदिर काफ़ी पौराणिक है और दर्शनीय है, भेड़ा घाट में ही मिलेगा आपको। अब बात करते हैं मदन महल की। मदन महल के बारे में आपको बताया था कि मदन महल जो, जो मतलब गौंड राजा थे उन्होंने बनाया बनवाया था यहाँ पे, मदन शाह जो थे। और ये पहाड़ी के ऊपर ये बना हुआ है और आप इसकी तस्वीर देखिए, ये मदन महल है। और यहाँ पे आपको जो गोंड राजा हैं उनसे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको, ज़रूर जाइए यहाँ पे। एक यहाँ पे Balancing Rocks है और ये जो जगह है ये आपको देवताल के पास मिलेगी, मदन महल किले के पास में ही देवताल वहाँ मिलेगी। इसे शैलपर्ण भी कहते हैं। और ये जो चट्टान है ये देखिए इतनी बड़ी चट्टान है और बिल्कुल छोटे से हिस्से से ये टिक के खड़ी हुई है। और इसे Balancing Rocks इसलिए कहते हैं कि यहाँ पे 6.5 रिक्टर का भूकंप भी जबलपुर में आ चुका, तब भी ये चट्टान खिसकी नहीं है, इसे इसलिए Balancing Rocks कहते हैं। एक जगह है यहाँ पर Dumna Nature Reserve Park, और ये भी जबलपुर के पास में ही है।
तो यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ है, वाइल्ड एनिमल्स है, इनको आप देख सकते हैं। चीतल हो गया, ये जंगली भालू हो गया, पोर्कोपिन हो गया, जैकाल्स हो गया, इनको आप देख सकते हैं। चिल्ड्रन पार्क भी यहाँ पे, और एमपी टूरिज्म ने यहाँ पे एक रिसोर्ट भी बनाया है। ये आप इसका एंट्रेंस की तस्वीर देख सकते हैं, डुमना नेशनल नेचर नेचर रिजर्व और मदन महल इको जोन की। कचनार सिटी का जो शिव मंदिर, शिव की जो प्रतिमा है, ये तेईस मीटर ऊंची छिहत्तर मीटर ऊंची प्रतिमा है। अगर मीटर सॉरी छिहत्तर फीट ऊंची प्रतिमा है, मीटर में देखें तेईस मीटर, काफ़ी ऊंचे शिव शंकर भगवान बैठे हुए हैं। और ये कचनार सिटी के तस्वीर में दिखा रहा हूँ आपको। एक Bargi Dam की बात हम कर रहे थे कि बरगी का जो पानी है वो जबलपुर वो पीने के लिए इरिगेशन के लिए यूज़ होता है। ये नर्मदा नदी में बना हुआ डैम है। नर्मदा में लगभग तीस डैम बने, उनमें से एक डैम Bargi Dam भी है। और यहाँ पे जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसका नाम रानी अवंती बाई लोधी सागर प्रोजेक्ट है। और इसकी मैं तस्वीर आपको दिखाता हूँ। ये आप देखिए, Bargi Dam जब पानी फुल हो गया तो उसके सारे गेट खुले हुए हैं। ये उसकी तस्वीर है। Bargi Dam में क्रूज़ भी चलता है, उसकी ये तस्वीर है। ये नर्मदा नदी पे डैम बना है, Bargi Dam. Gwarighat की हम बात करें, नर्मदा नदी में का, काफ़ी घाट है यहाँ पे, उनमें से एक फेमस है Gwarighat. और Gwarighat में ये माना जाता है, गरुड़ पुराण में भी लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो लोग स्नान करते हैं उनको उनके सारे पाप धुल जाते हैं। और यहाँ पे एक सिद्ध कुंड भी है, नर्मदा सिद्ध कुंड उमा घाट के पास, जहाँ पे माना जाता है कि पुराने समय से ऋषि मुनि इस घाट में आके साधना करते थे। और यहाँ पे माँ नर्मदा का मंदिर भी है, जहाँ पे हर शाम को नर्मदा आरती होती है। ये आप तस्वीर देखिए Gwarighat की। एक घाट है Tilwara Ghat, मैंने बताया ये भेड़ा घाट के पास ही था। और यहाँ पे जो महात्मा गांधी की अस्थियाँ हैं वो प्रवाहित की गई थी। और यहीं से नर्मदा जो है वो सक्रिय हो जाती है और फिर जो मार्बल्स की चट्टानें हैं संगमरमर के, उनके बीच से निकलती है। घुघरा जलप्रपात है ये। और अगर यहाँ पहुँचने के लिए देखें तो जबलपुर काफ़ी बड़ा शहर है, इसके पास खुद का एयरपोर्ट है, डुमना एयरपोर्ट उसे कहते हैं, बीस किलोमीटर की दूरी पे है। रेलवे से जाएंगे तो पश्चिम मध्य रेलवे का मुख्यालय ही यहाँ पे है, हेडक्वार्टर है ये पश्चिम मध्य रेलवे का। और डीआरएम बैठता है यहाँ पे, डिविजनल रेल मैनेजर। और रेलवे से काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी है। और अगर बाई रोड से जाएंगे तो नेशनल हाईवे सेवन, जिसका अब नाम नेशनल हाईवे फोर्टी फोर है, उससे अच्छी कनेक्टिविटी है ये। तो ये सारी बात थी जबलपुर ज़िले के बारे में। काफ़ी लंबा वीडियो हो गया होगा मानता हूँ मैं, क्योंकि जबलपुर अपने आप में इतना सब कुछ लेके समाया हुआ है कि एक वीडियो में इसको बता पाना मुश्किल है। फिर मैंने कोशिश की कि जबलपुर के बारे में हर एक चीज़ आपको बताऊँ। तो अगर ये MPPSC के हिसाब से आप पढ़ रहे हो तो भी बढ़िया है, प्री मेन सबके लिए बढ़िया है। अगर कोई जबलपुर का रहने वाला है उसको भी जाना चाहिए कि उसके जबलपुर में क्या क्या चीज़ खास हुई है। और हमारे मध्य प्रदेश की शान है जबलपुर, और महाकौशल क्षेत्र वाला हिस्सा है ये। और हो सकता था मध्य प्रदेश की राजधानी बन जाता, लेकिन नहीं बन पाया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।